नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार चर्चा करेंगे Vrishik Rashi Faladesh 15/7 से लेकर 15/8 के बीच में कैसा रहेगा वृश्चिक राशि वाले व्यक्ति पर्सन का 30 डेज का पीरियड। वृश्चिक राशि यहाँ जो 8 नंबर आता है वो वृश्चिक राशि 1 से 12 में 8वां नंबर जो है वृश्चिक राशि का प्रतीक है। वो मंगल के घर की राशि है और मंगल जाके बैठा है पंचम स्थान के अंदर। फिफ्थ हाउस में मंगल जागा जाके बैठना एक बहुत अच्छा माना जाता है, क्योंकि मंगल एक फास्ट प्लेनेट है, बहुत ही जल्दी काम करना पसंद करता है। पेशेंस उसके पास नहीं है। जितने भी वृश्चिक राशि वाले हैं वो पैशनेट नहीं रहते हैं, वो पेशेंस के ऑपोजिट्स रहते हैं। उनको हर चीज़ फास्ट चाहिए, गरम खाना, गरम चीज़ें, तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं। जल तत्व की राशि है, लेकिन यहाँ मंगल के गुणधर्म इनके अंदर देखे जाते हैं। लेकिन बात कर रहे हैं यहाँ 30 डेज़ में, तो पंचम स्थान का जो मंगल है वो लॉटरी, अचानक धन संपत्ति, अकस्माती पैसा जिसको बोलते हैं, शेर सट्टा, जुआ या कोई भी ऐसे अचानक पैसे आ जाना, वो पंचम स्थान से देखा जाता है। वहाँ पंचम स्थान वो चीज़ें रिलेटेड है, वो चीज़ों को बाहर दिखाता है। मतलब अगर समझो मंगल आपका जन्म का यहाँ बैठा हुआ है तो आपको शेर सट्टे, लॉटरी, जुए या वायदा बाजार से काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप उसके साथ जुड़ सकते हो। अगर जन्म का मंगल आपका पंचम स्थान में कोई भी राशि का बैठा है तो कोई देखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ मंगल बहुत ही अच्छे गिने जाते हैं। यहाँ बात करेंगे 30 डेज़ में, ये जो लास्ट महीना गया आपका काफ़ी तकलीफ में, काफ़ी संकट में गया। 30 तारीख जुलाई तक तो काफ़ी समस्या रही आपके साथ, लेकिन जुलाई 1 से थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे राहत होने लगी। यहाँ आप जो कोई भाड़े की दुकान या भाड़े का घर ढूंढ रहे हो तो वो अभी आपको मिल सकता है। रेंट पे जाना पड़ सकता है। रेंट की जो आपकी आवश्यकता थी घर लेने की या दुकान या कोई भी भाड़े वाली चीज़ है वो आपने देख के रखी हुई है या सोच के रखा है, तो वो अभी आपको मिल जाने के यहाँ ग्रह गोचर निर्देश कर रहे हैं, उसके अंदर आपको इम्प्लीमेंट करना पड़ सकता है। छोटे भाई बहनों के वहाँ जाना पड़ सकता है। कोई धार्मिक यात्रा हो सकती है, स्पिरिचुअली कोई चीज़ के अंदर आप जा सकते हो। थोड़ी सेहत से लगती समस्या आपकी हो सकती है, इसलिए सेहत को संभालिए। खास करके आपकी जो दवाई चल रही है उसको बराबर से टाइम टू टाइम लीजिए। दवाई में कोई भी कसर मत कीजिए। आपके जो आपसे वडील है घर के अंदर, आपसे बड़े हैं, उनके साथ आपकी रकझक अभी हो सकती है, वाद विवाद हो सकता है। कुछ वाद विवाद में लंबा उतरना पड़ सकता है, इसलिए वाद विवाद मत कीजिए। ये टाइम आपके लिए अप्रोप्रिएट नहीं है। लंबे टाइम से आप काफ़ी समस्याओं से चल रहे हो, खास करके मानसिक स्थिति जो है आपकी वो काफ़ी ख़राब हो गई है। दो तीन महीने से तो और ख़राब हो गई है लॉकडाउन के बाद। तो आपकी मानसिक परिस्थिति को संभालिए। ये टाइम आपकी मानसिक और शारीरिक अवस्था को ठीक करने का टाइम है, उसके ऊपर ध्यान दीजिए, उसके ऊपर फोकस कीजिए। और ख़ास करके आप अपने जो काम कर रहे हैं उसके ऊपर पूरा फोकस कीजिए, क्योंकि काम अभी आपके हाथ से जा रहा है, आपके हाथ से निकल रहा है। या जॉब है या बिजनेस है या कोई बड़ा घाटा आपका हो रहा है, उसके ऊपर ध्यान दीजिए। ये टाइम खास उसके ऊपर फोकस करने का है। ऐसे और कई वीडियो लेके आऊँगा, तब तक के लिए नमस्कार।